सो, आज की इस video par main aapko दिखाने वाला हूँ कैसे आप इंस्टाग्राम में हाई क्वालिटी में अपने रील वीडियो को अपलोड कर सकते हो, जिससे आपकी रील वीडियो की quality ना गिरे अपलोड या पोस्ट करने के बाद। मैं आपको इंस्टाग्राम के कुछ सेटिंग भी दिखाने वाला हूँ जिन्हें अगर आप ऑन नहीं करते हो तो आपका रील वीडियो का quality कभी भी सही नहीं होगा। और साथ ही में मैं आपको ये भी बता दूंगा कि जब आप वीडियो को एडिट कर रहे होते हो, मीन्स जब आप रील वीडियो को बना रहे होते हो, तो किस quality में आपको अपनी वीडियो को एक्सपोर्ट करना चाहिए ताकि आपकी रील वीडियो हाई quality में एक्सपोर्ट हो सके। तो बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट कर लेते। तो सबसे पहले बेस्ट एक्सपोर्ट सेटिंग हम देख लेते हैं रील वीडियोस का, ताकि आपकी रील वीडियो हाई quality में एक्सपोर्ट हो सके। तो जो भी एप्लीकेशन में आप वीडियो को एडिट कर रहे हो, कैपकट, वीटा, वीएन, उसे आप ओपन कर लेना। वीएन एडिटर में मैं आपको एक्सपोर्ट सेटिंग दिखाने वाला हूँ। जो सेटिंग मैं आपको यहाँ दिखाऊंगा वही सेम सेटिंग आप हर एक एप्लीकेशन में कर सकते हो, तो कोई टेंशन लेने वाली बात है ही नहीं, ठीक है। तो अपने वीएन एडिटर या फिर जिसमें भी एडिटिंग आप कर रहे हो उसे ओपन कर लेना। एंड जब आप एक्सपोर्ट कर रहे होगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आता है, ठीक है। हर एप्लीकेशन में आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, resolution, FPS and bit rate. तो रेजुलेशन एंड एफपीएस ये दो सेटिंग जो होगा ना वो बिल्कुल सेम आपको चूज़ करना है जैसा आपने रिकॉर्डिंग के टाइम पे किया होगा, ठीक है। अगर आपने अपनी वीडियो को 4K में रिकॉर्ड किया है तो 4K आप सेलेक्ट कर लेना, एफपीएस को 60 सेलेक्ट कर लेना। और अगर आपने अपनी वीडियो को 1080 में शूट किया तो 1080 ही सेलेक्ट करना। 4K select करने से कुछ होगा नहीं, सिर्फ आपका स्टोरेज बढ़ेगा और कुछ नहीं होने वाला, quality बिल्कुल आपको सेम ही मिलेगा, ठीक है। तो इसलिए 1080 को ही सेलेक्ट करना अगर आपने 1080 में अपनी वीडियो को शूट किया है। उसके बाद फ्रेम रेट की बात की जाए तो फ्रेम रेट जनरली मोबाइल्स में 30 में सेट रहता है। अगर आपने इसे इंक्रीज करके 60 किया है तो आप जस्ट इसे यूज कर सकते हो, ठीक है। तो ये दो चीज़ें तो आपके शूटिंग के ऊपर डिपेंड करेगी कि आपने किस तरीके से शूट किया अपने वीडियो को। उसके बाद ये बीट रेट आता है, ठीक है। ये बीट रेट जो है ना इसे आप 30 के आसपास रख दोगे तो आपको बहुत अच्छा quality मिल जाएगा, मीन्स सही quality आपको मिल जाएगा। अगर आप इसे बहुत इंक्रीज कर देते हो, मीन्स अगर पूरा ही इंक्रीज कर देते हो तो भी quality में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन आप यहाँ पर स्टोरेज को फ़र्क देख सकते हो। 30 के आसपास रखने पे इसका जो है वो दो सौ तीस एम बी के आसपास है और पूरा कर देने के बाद आप देख सकते हो 700 प्लस हो चुके हैं, जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है। तो इसीलिए आपको जस्ट यहाँ पे इसे 30 के आसपास रखना है, उसके बाद एक्सपोर्ट करना है। और जैसे कि मैंने आपको बताया ये तीन ऑप्शंस आपको हर एक एप्लीकेशन में मिल जाता है, तो यही सेम सेटिंग आप हर एक एप्लीकेशन में कर सकते हो।
तो हाई क्वालिटी में हमारी रील वीडियो एक्सपोर्ट हो चुकी। अब हम अपने रील वीडियो को हाई क्वालिटी में अपलोड भी करेंगे। इंस्टाग्राम में बाय डिफ़ॉल्ट एक सेटिंग रहता है जिसके कारण आपकी रील वीडियो जब भी आप अपलोड करोगे ना तो उसका quality ये खुद से डाउन कर देता है इंस्टाग्राम, ठीक है। इसका सॉल्यूशन है हमारे पास। सबसे पहले आप इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना एंड यहाँ पे ये जो आपका प्रोफाइल का साइन रहता है ना, इसके ऊपर क्लिक करके जस्ट आपको थ्री लाइन्स के ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पे सेटिंग में चले जाना है। अब जो सेटिंग मैं आपको बताऊंगा उन्हें अगर आप कर दोगे तो आपका जो रील वीडियो होगा हमेशा हाई क्वालिटी में अपलोड होगा। ओके, यहाँ पे आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाना है एंड आपको एक data use and media quality का ऑप्शन मिलेगा। इसके ऊपर आपको क्लिक करना, आपको यहाँ पे एक अपलोड एट हाई क्वालिटी देखने को मिल जाएगा। इसे आपको इनेबल कर देना है, ठीक है। ये वाला डिसेबल रहता है जिसके कारण हमारी जो quality होती है वो डाउन हो जाती, इसलिए आप इसे सबसे पहले इनेबल कर दो। इसे जैसे ही इनेबल कर दोगे उसके बाद जब आप रील वीडियो को अपलोड करोगे तो आपकी रील वीडियो हाई क्वालिटी में अपलोड होगी, ठीक है। तो ये एक सेटिंग है जो कि हमें यहाँ पे सेटिंग में आके करना है। दूसरा चीज़, जब आप रील वीडियो को अपलोड करोगे वहाँ पे भी आपको एक सेटिंग करना होता है, उसके बारे में भी मैं आपको बताता हूँ। तो जब भी आप रील वीडियो को अपलोड करते हो, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक करके एक रील वीडियो अपलोड करता हूँ। रील वीडियो को अपलोड करते हो तो इसे सिर्फ स्क्रॉल करना, एडवांस सेटिंग का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। देन यहाँ पे भी आपको अपलोड एट हाई क्वालिटी का ऑप्शन मिल जाएगा, इसे जस्ट आप इनेबल कर देना, ठीक है। अगर डिसेबल होगा तो इसे जस्ट आप इनेबल कर देना। देन उसके बाद आप अपनी रील वीडियो को अपलोड करना तो आपकी रील वीडियो हाई क्वालिटी में अपलोड होगी और उसकी quality बिल्कुल भी गिरेगा नहीं, ठीक है। तो शेयर के ऊपर आपको क्लिक कर देना, आपकी रील वीडियो अपलोड हो जाएगी। सो ये था दो सेटिंग जो कि आपको करना है ताकि आपकी रील वीडियो हाई क्वालिटी में अपलोड हो सके और इसकी quality बिल्कुल भी गिरे ना। आई होप आपको दोनों चीज़ें समझ आ चुका है किस तरीके से आपको अपनी वीडियो को एक्सपोर्ट करना है एंड कौन कौन सी सेटिंग करनी है ताकि आपकी रील वीडियो हाई क्वालिटी में एक्सपोर्ट हो सके। तो इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।